दोस्तों नमस्कार। हमारा देश पिपरमेंट यानी मैंथा तेल का बहुत बड़ा उत्पादक देश है। बहुत बड़े पैमाने पर हमारे देश में इसकी खेती की जाती है। दोस्तों, जहां मेंथा के अंदर एनपीके या फिर डीएपी के अतिरिक्त प्राथमिक और द्वितीयक जो सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं उनकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। और इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए यदि हमारे किसान भाई अलग-अलग से तत्वों को डालते हैं तो एक तो समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा, दूसरा जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसा उत्पाद बताने वाला हूं जिसके माध्यम से हम अपनी फसल के अंदर zinc, ferrous, copper, sulphur, manganese, calcium, boron आदि जितने भी द्वितीयक या प्राथमिक सूक्ष्म पोषक तत्व हैं उनकी पूर्ति एक ही बार में कर सकते हैं। दोस्तों, इसका फ़ायदा ये होगा कि इतने सारे तत्व जब हमारी फसल को एक ही साथ में मिल जाएंगे तो एक तो ब्रांचेस बहुत ज़्यादा निकलेंगी, को ब्रांचेस बहुत ज़्यादा निकलेंगी, फसल एकदम अच्छे से ग्रोथ पे चलेगी और साथ ही में जो तेल की मात्रा है, जैसे सल्फ़र इसके अंदर है तो उसके कारण से प्रारंभिक अवस्था से ही बन के चलेगी। और जब हम अपनी इस मेंथा की फसल को हार्वेस्ट कर रहे होंगे तो उस समय हमें बम्पर तेल का उत्पादन देखने को मिल जाता है। किसान भाइयों, जब हम अपनी फसल के अंदर किसी उत्पाद को लगाते हैं या किसी फर्टिलाइज़र को लगाते हैं तो एक तो उसकी मात्रा, प्रयोग करने की विधि और उसका समय, ये तीनों चीज़ें हमारे उत्पादन को घटा भी सकती हैं और बढ़ा भी सकती हैं। दोस्तों, मान लीजिए यदि आपने सही समय पर सही मात्रा सही तरीके से दी है तो उत्पादन बढ़ जाएगा, और यदि आप अपनी फसल के अंदर जब समय निकल जाता है, मात्रा भी घटबढ़ कर लें, तरीका भी ठीक नहीं हो, तो उससे उतना फ़ायदा हमें नहीं मिलता जितना हम एक्सपेक्ट करते हैं। तो मेंथा के अंदर यदि आप मैंथा स्पेशल की बात पूछे तो आप इसे प्रथम यूरिया, जब आप पहली नराई और गुड़ाई के बाद अपनी मेंथा की फसल के अंदर प्रथम यूरिया लगाते हैं तो उसमें यूरिया में कोट करके आप मैंथा स्पेशल को जब अपनी फसल के अंदर डालेंगे तो आपको देखने में आएगा जो इतने माइक्रो पोषक तत्व इसके अंदर हैं वो सभी अपना वर्क करना प्रारंभ कर देते हैं। प्लांट में अच्छी ग्रोथ आती है, ब्रांचेस को ब्रांचेस सब निकल पड़ते हैं और तेल की जो मात्रा है वो भी बढ़ने लगती है। और कह सकते हैं कि हमारा पौधा इतना सक्षम हो जाता है कि छोटे-मोटे रोगों के प्रति उसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता भी विकसित हो जाती है। अन्य तत्वों की जो अवशोषण क्षमता है पौधों के अंदर वो भी ये बढ़ा देता है, क्योंकि इसके अंदर कैल्शियम है, सल्फर है, बोरोन है, जिंक है, कॉपर है आदि बहुत सारे तत्व हैं। और दोस्तों, हमारे किसान यदि अलग-अलग से इन्हें देंगे तो एक तो खर्चा बढ़ जाएगा, फिर टाइमिंग भी गलत हो जाएगी। इसलिए आप इन सभी तत्वों की पूर्ति के लिए मैंथा स्पेशल को पहले यूरिया पर अब बात करें मात्रा की, तो जो यूरिया है वो आपको 25 से 30 किलोग्राम प्रति एकड़ लेना है और उसमें 3 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से हमें मैंथा स्पेशल लेना होता है। दोस्तों, यदि आपने सही मात्रा सही समय पर सही तरीके से दे ली तो उत्पादन बम्पर होने से कोई नहीं रोक सकता। तरीके की बात करें तो छिटक विधि द्वारा या फिर जो कूण है आप उसमें लाइन टू लाइन कर सकते हैं और करने के बाद पीछे से हल्का हल्का पानी ज़रूर छोड़ें। एक बात हमेशा ध्यान रखें, जल निकासी की व्यवस्था बहुत अच्छी होनी चाहिए मेंथा की फसल के अंदर, क्योंकि मेंथा की जो फसल है वो मॉइस्चर से ज़्यादा अच्छा चलती है। यदि जल भराव की शिकायत है तो जो हम लागत दे रहे होते हैं वो किसी काम की नहीं रह जाती है। तो अपने खेत के अंदर ये सुनिश्चित करें कि एक तो जल भराव ना हो और साथ ही में जब हम सिंचाई करें तो बहुत हल्का हल्का पानी अपनी फसल को देवें, तो उससे जो मैंथा स्पेशल का रिजल्ट है वो बहुत बम्पर देखने को आपको मिल जाएगा। दोस्तों, बाकी दुकान के अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, समय समय पर मैं इन सब सारी चीज़ों के बारे में आपको बताता रहता हूँ। तो इसलिए आप अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel technical farming Gyan को सब्सक्राइब कर लीजिए और जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में केवल इतना ही। नमस्कार।